हेलो दोस्तों, आज हम एक पोएम पढ़ेंगे सैडवेल, जो आपके फ़र्स्ट ईयर के कोर्स में है। जो ये सैडवेल पोएम है वो जॉन ड्राइडन ने लिखी है। जो सैडवेल पोएम है वो जॉन ड्राइडन ने लिखी है, नियो क्लासिकल पोइट है, रेस्टोरेशन एज में आते हैं। देखते हैं सैडवेल, जो इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं थोड़ा सा। सैडवेल जो ये पोएम है has been taken from Mac Flecknoe. Dryden ने एक बड़ी कविता लिखी थी, एक एपिक टाइप में लिखा था, उसका नाम है मैक फ्लैकनो। इससे ली गई है ये पोएम सैडवेल। इसकी आगे की जो लाइंस है वो है इसमें। ये एक लॉन्ग पोएम है ऑफ 217 लाइंस, 217 लाइंस की एक कविता है। This poem was written in 1678। ये पोएम 1678 में लिखी गई थी एंड पब्लिश्ड इन 1682, और 1682 में पब्लिश हुई थी। कब लिखी गई थी? 1678 में, और पब्लिश कब हुई थी? 1682 में। It is a satire on Thomas Shadwell, और ये एक सैटायर है थॉमस सैडवेल के ऊपर। थॉमस, अब देखो इसमें थॉमस सैडवेल कौन था, तो थॉमस सैडवेल और जो जॉन ड्राइडन है ये दोनों घनिष्ठ मित्र थे, अच्छे फ्रेंड थे। थॉमस सैडवेल भी एक पोइट था। ये दोनों अच्छे मित्र थे, लेकिन किसी बात से इनका झगड़ा हो जाता है। किस बात से झगड़ा हुआ वो इसमें देखेंगे अपन। बैकग्राउंड देखते हैं इस पोएम का बैकग्राउंड क्या है। Thomas Shadwell and John Dryden, John Dryden once were once friends, ये एक अच्छे मित्र थे। But there were several disagreements and they turned to enemies, लेकिन कई उनके बीच में डिसएग्रीमेंट हुए जिनके कारण वो आपस में क्या हो गए, दुश्मन हो गए एक दूसरे के। There were three main disagreement, जो मुख्य असहमति के कारण है उनके बीच में वो तीन हैं। देखो पहला तो है पॉलिटिकल। पॉलिटिकल में क्या है, देखो उस टाइम पे इंग्लैंड में दो पार्टी चलती थी, टॉरी और विग। टॉरी तो राजा को सपोर्ट करते थे और जो विग है वो एक सोशल पार्टी थी, वो सोशल रिफॉर्म चाहती थी। तो जो ड्राइडन है वो तो राजा को सपोर्ट करता था, स्टुअर्ट उस टाइम पे था, उसकी मोनार्की को सपोर्ट करता था। ड्राइडन तो टॉरी का समर्थक था और जो सैडवेल था वो विग का समर्थक था। ये आपस में एक दूसरे के विरोधी थे, तो पॉलिटिकल जो व्यूज़ थे इनके वो एक दूसरे के विरोधी हो गए। एक टॉरी को सपोर्ट करता है और एक विग को सपोर्ट करता है। दूसरा कारण है इनका रिलीजियस, जो रिलीजियन, रिलीजियस डिसएग्रीमेंट। इसमें क्या है, ये दोनों अलग-अलग धर्म को मानते थे। जैसे दो अलग-अलग पंथ चलते हैं इसमें ईसाइयों में। ये जो जॉन ड्राइडन था वो तो कैथोलिक और जो शैडवेल था वो प्रोटेस्टेंट था। सैडवेल ने एक कविता में कैथोलिक और जो इनकी एंजेलिक थ्योरी है उसका विरोध कर दिया था, तो एक तरीके से ड्राइडन का विरोध हो गया वो। तीसरा है इनका लिटरेचर का। लिटरेचर में क्या था, जो जॉन ड्राइडन है वो तो शेक्सपियर को महान मानता था, जबकि जो सैडवेल है वो बेन जॉनसन को महान बताता था। और इसको ही जो सैडवेल कहता था कि मैं इसके कार्य को ही आगे बढ़ाऊंगा बेन जॉनसन के को, जबकि जो बेन जॉनसन को जो ड्राइडन है वो ज़्यादा बेटर नहीं मानता था, उसके पास वो मानता था कि इसके पास विट की कमी है, ढंग से यूज़ नहीं करता है। आगे देखते हैं, ये सैडवेल पोयम है वो। इसके बाद क्या हुआ, ये ऐसे विरोधी तो थे ही, इनके बाद में और ज़्यादा विरोध कब हो गया, सैडवेल ने एक पोयम पब्लिश की थी the medal of John Vage. Poem कौन सी थी, the medal of John Vage, ये पोयम थी। इसमें which attacked on John Dryden, इस पोयम ने सैडवेल ने सैडवेल ने जॉन ड्राइडन पर अटैक किया था, सैटायर किया था। तो इसका रिस्पॉन्स जॉन ड्राइडन ने दिया है किस पोयम में, मैक फ्लैकनो में, जो ये अपन पोयम पढ़ेंगे। कौन सी पोयम में दिया है, मैक फ्लैकनो। मैक फ्लैकनो क्या है इसके बारे में देखते हैं। मैक फ्लैकनो क्या है, फ्लैकनो रिचर्ड फ्लैक, मैक का मतलब तो होता है सन, पुत्र, और फ्लैकनो, फ्लैकनो क्या है, फ्लैकनो देखते हैं। रिचर्ड फ्लैकनो कौन था, एक आयरिश पोइट था, ड्रामेटिस्ट था, जो ज़्यादा बेटर पोइट नहीं था। उसको हास्यास्पद बताया किसने, एंड्रयू मार्वेल जो पोइट है, जिसकी थॉट्स इन ए गार्डन अपने कोर्स में पोयम है, और जॉन ड्राइडन ने भी उसको रिडिक्यूल किया है, उसको मजाक उड़ाया किसमें, एपिग्राम्स ऑफ ऑल सॉर्ट, इसका एक वॉल्यूम है इनका जॉन ड्राइडन का, सेवन सिक्सटीन सेवेंटी में पब्लिश हुआ था, एपिग्राम्स ऑफ ऑल सॉर्ट्स, इसमें दोनों ने इसमें मजाक उड़ाया है रिचर्ड फ्लैकनो का। ये पोइट था Richard Flecknoe. He has been chosen as Shadwell's poetic parents. अब देखो इस पोयम में सैडवेल को ये रिचर्ड फ्लैकनो का ही बेटा बताया गया है, तो उनको क्या माना गया है, इसका पोइटिक पेरेंट माना गया है। Dryden cast him in this poem in the role of king of nonsense. जब भी हम पोयम पढ़ते देखते हैं इसमें जो बेवकूफ़ है उनका राजा बताया है, नॉनसेंस बकवास का राजा किसको बताया गया है, रिचर्ड फ्लैकनो को। And Shadwell as the son of the king of nonsense, और सैडवेल को क्या बताया गया है, रिचर्ड फ्लैकनो का बेटा, किंग ऑफ नॉनसेंस का बेटा।
अब इसमें देखो मैक यानी तो क्या होता है, मैक यानी होता है सन और फ्लैकनो, फ्लैकनो रिचर्ड फ्लैकनो। तो रिचर्ड फ्लैकनो जो क्या है, किंग ऑफ नॉनसेंस है, बेवकूफ़ी का राजा है वो रिचर्ड फ्लैकनो। और उसका बेटा कौन है, सैडवेल बताया है। अब देखो it is a satire, ये क्या है, सैटायर है। सैटायर क्या, सैटायर क्या होता है, a literary work in which humour and exaggeration is used to criticise something someone. ये क्या होता है, सैटायर क्या होता है, सैटायर एक ऐसा लिटरेरी वर्क होता है, साहित्यिक रचना होती है जिसमें हम किसी का मजाक उड़ाते हैं बहुत बड़ा चढ़ाकर। Thomas Shadwell has been described sorry satirised in this poem, और इस पोयम में जो थॉमस सैडवेल है उनका मजाक उड़ाया गया है। आगे है मॉक एपिक हीरोइक पोयम। जो ये पोयम है मैक फ्लैकनो जिससे सैडवेल ली गई है, वो क्या है, मॉक एपिक या हीरोइक पोयम है। वो कैसे हैं, एपिक क्या होता है, एपिक एक बहुत बड़ी पोयम होती है जिसकी स्टाइल थोड़ी श्रेष्ठ होती है, उन्नत होती है, एलिवेटेड स्टाइल होती है। और मॉक क्या होता है, मॉक होता है नकली, नकली एपिक नकली महाकाव्य जो होता है। और इसमें क्या है, नकली महाकाव्य कैसे हैं, एलिवेटेड हीरोइक स्टाइल तो है इसकी, लेकिन क्या है, इसका जो सब्जेक्ट है वो ट्रिवियल है, तुच्छ है। सब्जेक्ट क्या है, तुच्छ है, जबकि इसका सब्जेक्ट हाई होना चाहिए एपिक का, लेकिन इसका सब्जेक्ट तुच्छ है, इसलिए ये मॉक एपिक एपिक या हीरोइक पोयम है। आपको ये Introduction इसका समझ में आ गया होगा। अगला, अगले वीडियो में हम इसकी पोयम पढ़ेंगे सैडवेल, जो मैक फ्लैकनो से ली गई है। तो इस प्रकार जो ये मैक फ्लैकनो है वो एक सैटायर है सैडवेल के ऊपर। सैडवेल को बेवकूफ़ी के राजा का पुत्र बताया गया है। ठीक है, आपको समझ आ गया होगा ये। और इसको आप सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।